ये प्रबंधन उभरते रुझान हमारी टीमों, हमारे ग्राहकों और हमारे दृष्टिकोण को प्रभावित करेंगे। बदलते समय में प्रासंगिक बने रहने के लिए ये आवश्यक कदम उठाएँ। दुनिया खुद ही हमारी विकसित हो रही है, तकनीकों के माध्यम से बदल रही है, जैसे सामाजिक संगठन और कारोबारी माहौल। हम सभी ने सुना है कि सामग्री राजा है, संदर्भ राजा है, डेटा राजा है। केवल प्रवृत्ति की पहचान करने से हमें बहुत मदद मिलती है। यहाँ हम देखेंगे कि यह प्रवृत्ति परियोजना प्रबंधन को कैसे प्रभावित करती है। आपको नए प्रबंधन रुझानों के बारे में पता लगा होना चाहिए और वे टीमों, ग्राहकों और दृष्टिकोण को कैसे प्रभावित कर सकते हैं। वर्तमान में तकनीकी, सामाजिक और बाजार के विकास प्रबंधन के क्षेत्र को बदलना जारी रखेंगे। क्या आप उन प्रबंधन रुझानों में शीर्ष पर हैं जो आपके काम करने, अपनी टीमों का प्रबंधन करने और अपने करियर की कल्पना करने के तरीके को बदलने जा रहे हैं? भविष्य का प्रबंधक कैसा दिखता है जो आपकी टीमों को ग्राहकों की आवश्यकताओं को पूरा करने, बजट के भीतर रहने और व्यावसायिक लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करेगा? प्रौद्योगिकियों में लगातार वृद्धि। जब तक कोई टेक्नोलॉजी या सॉफ्टवेयर लॉन्च किया जाता है, तब तक उसकी जगह लेने के लिए कुछ नया होता है। कंपनियाँ अपने कर्मचारियों को तकनीकों पर अधिक से अधिक जोर दे रही है। संगठन या परियोजना की आवश्यकताओं के आधार पर किसी व्यक्ति की तकनीक को अनुकूलित, प्रबंधित और एकीकृत करने की क्षमता। परियोजना प्रबंधकों को अपनी तकनीक विकसित करनी चाहिए। यह भी समझदारी है कि कब कौन सी डिजिटल तकनीकों का उपयोग करना है और क्या एक निश्चित तकनीक का उपयोग किया जाना चाहिए। गलत प्रबंधन या स्वचालन सॉफ्टवेयर का उपयोग करने से आपकी परियोजनाओं, लागत, समय और बजट पर विनाशकारी प्रभाव पड़ सकता है। आपकी प्रौद्योगिकी भागफल अपने दम पर खड़ी नहीं हो सकती है, बेकार है जब परियोजना प्रबंधन कौशल के संयोजन में उपयोग नहीं किया जाता है। उस तकनीक का उपयोग करें जो आपको लाभ पहुंचाती है और बाकी पर प्रचार को अनदेखा करें। आखिरकार एक दिन में केवल इतनी तकनीक का उपयोग किया जा सकता है। अपने शोध को करके अपनी तकनीक के भागफल और प्रबंधन कौशल को संतुलित करें। सर्वोत्तम सूचियों, ग्राहक समीक्षा, प्रशंसा पत्र, विश्लेषण रिपोर्ट और अन्य कार्यों को पढ़ें जो आपके समय की बचत करेंगे। परियोजना की सफलता और सेवाओं का महत्व। उभरते प्रबंधन प्रबंधन के रुझानों के बीच एक गर्म विषय है, चाहे वह परिवर्तन को कम करना, परिवर्तन को गले लगाना या परिवर्तन को तेज करना है। 2022 में बढ़ती प्रतिस्पर्धा और छोटे लाभ मार्जिन का मतलब है संगठनों को हमेशा अपनी प्रतिक्रियाओं, वर्कफ्लो और दक्षताओं को अनुकूलित और समायोजित करना चाहिए। प्रबंधकों को परियोजनाओं को पूरा करने और अपने संगठनों को बढ़ावा देने के लिए प्रभावी रूप से परिवर्तन का प्रबंधन करना चाहिए। उभरते हुए प्रबंधन एक दैनिक दिनचर्या बनते जा रही हैं। कंपनियाँ ऐसी परियोजनाओं को अंजाम दे रही है जिनमें कुछ क्षमता से उभरते प्रबंधन शामिल है।
आप अपने संगठन के सदस्यों को जिन मानकों या प्रक्रियाओं का पालन करना चाहिए, उनके द्वारा परिवर्तन प्रबंधन करने के लिए अपने संगठन की क्षमता को मजबूत कर सकते हैं। सक्रिय होना उन प्रक्रियाओं या प्रक्रियाओं पर ध्यान दें जिनका ठीक से पालन नहीं किया जा रहा है या एक नई प्रक्रिया को लागू करने वाले सपोर्ट परियोजनाओं को कारगर बनाने में मदद कर सकते हैं। रिस्क मैनेजमेंट लेना हमारे प्रमुख प्रबंधन रुझानों में से एक प्रतिस्पर्धा में वृद्धि है, एक प्रवृत्ति जो अब तक प्रासंगिक है क्योंकि यह जोखिम प्रबंधन पर अधिक महत्व देता है। एजेंसियों और संगठनों के बीच प्रतिस्पर्धा बढ़ रही है क्योंकि अधिक से अधिक खिलाड़ी मैदान में प्रवेश करते हैं। कंपनियों को खतरों के प्रभाव और आवृत्ति को कम करने और उन्हें अपने प्रतिद्वंदियों पर बढ़त देने के लिए एक जोखिम प्रबंधन रणनीति बनाने की आवश्यकता है। जोखिम प्रबंधन पूरे संगठनों को प्रभावित करता है, न कि केवल परियोजना स्तर पर। जोखिम प्रबंधन नवीनतम परियोजना प्रबंधन कौशल है। परियोजना के सभी चरणों में अधिक जोखिम प्रबंधन परियोजना प्रबंधकों को उन जोखिमों को कम करने के तरीके सामने आने पर योजना बनाने में मदद करता है। जोखिम डरावने हो सकते हैं। परियोजनाओं की शुरुआत में दस्तावेज जोखिम मूल्यांकन ग्राहक विभाग परियोजना प्रकार या अन्य प्रासंगिक श्रेणी द्वारा जोखिम को वर्गीकृत करें। भविष्य की परियोजनाओं के लिए मूल्यांकन रिकॉर्ड करें। अपनी टीम के साथ पहले से समस्या हल करें। अपने प्रोजेक्ट ब्रीफिंग के दौरान जोखिमों पर चर्चा करते हुए 10 से 15 मिनट बिताएँ और आप उन्हें कैसे हल कर सकते हैं ताकि आप तैयार रह सकें। टीम के साथ बाजार अनुसंधान के साथ रणनीतिक साझेदारी में वृद्धि, उभरते प्रबंधन रुझान। यह सहयोग के बारे में लोगों को हमेशा परियोजनाओं को पूरा करने के लिए एक साथ काम करना पड़ता है और 2022 में शीर्ष पर होने के अधिक उपकरण, युक्तियाँ और चालें हैं जो आप अपनी टीम के साथ उत्पादक तरीके से सहयोग करने का लाभ उठा सकते हैं। संचार सहयोग का एक अनिवार्य घटक है। हमने कवर किया है कि संचार, बातचीत और भावनात्मक बुद्धिमत्ता जैसे नरम कौशल कैसे अधिक व्यापार मूल्य प्रदान कर रहे हैं। आपके और आपकी टीम के लिए एक संवाद योजना बनाएँ जिससे यह सुनिश्चित हो सके जब आप चेकिंग में आते हैं तो एक ही पृष्ठ पर एक ही उपकरण में निवेश करें। उपकरण आपको किसी भी प्रकार की कार्यक्षमता प्रदान कर सकते हैं, कारण के भीतर अधिक बैठकें करें। अन्य लोगों के दृष्टिकोण प्राप्त करें, अन्य विभागों, अन्य परियोजना टीमों या अन्य शैक्षिक या सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से टीम के सदस्यों को शामिल करें। सभी का एक अनूठा दृष्टिकोण होता है। आवश्यक डेटा पर ध्यान दें। जब हम बड़ी मात्रा में डेटा एकत्रित कर सकते हैं तो हमें इसके लिए एक उपयोग खोजने की आवश्यकता है। उस जानकारी के साथ वह उपयोगी होना चाहिए। ग्राहक को समझने के लिए जोखिमों का विस्तार करने तक महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि के लिए डेटा का विश्लेषण करना चाहिए। हमें प्रोजेक्ट डेटा बनाने के तरीके के बारे में होशियार रहना होगा। अनुमान लगाने के लिए डेटा का उपयोग करना होगा और हमारी परियोजनाओं की योजना और पूर्वानुमान लगाना होगा। डेटा के महत्व का मतलब है कि परियोजना प्रबंधकों को समय समय पर डेटा विश्लेषण भूमिका में कदम रखना होगा। डेटा से प्यार करना सीखें, उन उपकरणों को खोजें जिनकी आपको ज़रूरत है। अपनी प्रक्रिया में डेटा विश्लेषण को शामिल करना, डेटा विजुअलाइजेशन और रिपोर्टिंग के लिए नए टूल पर अप टू डेट बने रहना और डेटा का उपयोग करना ऐसे तरीके से जो प्रभावी रूप से जोखिम, प्रगति और हितधारकों को परिणाम देते हैं।
निष्कर्ष, प्रबंधन में उभरते रुझान को समय समय पर विकसित करने की आवश्यकता है। प्रबंधन में नए रुझानों को अपनाने से स्तर संगठन के लिए नए व्यवसाय का जन्म होता है। नई प्रवृत्ति नए अवसर और विकास का नेतृत्व करती है। यह बाजार की रणनीतियों से संबंधित जानकारी देती है।